दोस्तों, बॉलीवुड की दिवंगत अभिनेत्री Sridevi अपनी बेटी जाह्नवी कपूर के साथ काफ़ी अच्छा बॉन्ड शेयर करती है, जिसकी वजह से आज जाह्नवी कपूर अपनी मां sridevi की फिल्मों को देख भावुक हो जाती है। Sridevi ने अपने अभिनय का जलवा बिखेर कर दर्शकों के दिलों पर खूब राज किया। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि अपनी मम्मी की सारी फिल्में देखने वाली जाह्नवी कपूर ने चार फिल्मों को छोड़कर बाकी सारी फिल्में देख डाली है? वो चार फिल्में Sridevi की ज़िंदगी की बेस्ट फिल्मों में से एक है, लेकिन फिर भी जाह्नवी कपूर ने उन्हें ना देखने की कसम खा डाली है। तो आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको Sridevi की उन्हीं चार फिल्मों से रूबरू करवाएंगे जिन्हें जाह्नवी कपूर कभी देखना पसंद नहीं करती। तो जानने के लिए हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहें और अगर आप भी Sridevi के चाहने वालों में से एक हैं तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। नंबर वन, सल्तनत। बता दें कि साल 1986 में रिलीज हुई फिल्म सल्तनत उन्हीं फिल्मों की लिस्ट में शुमार है जिन्हें जाह्नवी कपूर कभी नहीं देखना पसंद करती। ये फिल्म एक मल्टी स्टारर फिल्म थी जिसमें Sridevi के साथ कई स्टार नजर आए थे, लेकिन फिर भी ये फिल्म फ्लॉप हो गई और फिल्म का फ्लॉप होना ही वजह बना जाह्नवी कपूर का इस फिल्म को ना देखने का। लेकिन उनका कहना था कि जिस तरह उनकी मम्मी ने अच्छा काम किया उस तरह सभी अच्छा काम करते तो फिल्म सुपरहिट हो जाती, इसी वजह से वो इस फिल्म को कभी नहीं देखना चाहते। Number two, Nagina. Film Nagina में पहली बार Sridevi इच्छाधारी नागिन का किरदार निभाती हुई नजर आई और अपनी अदाकारी से दर्शकों का दिल भी जीता, पर बावजूद इसके जाह्नवी कपूर अपनी मम्मी की इस फिल्म को कभी देखना नहीं चाहती। वजह इनका फिल्म में नागिन वाला किरदार। जाह्नवी कपूर ने बताया कि फिल्म के ट्रेलर में उन्होंने अपनी मम्मी को नागिन बनते हुए देखा और वो बहुत डर गई। तब अपनी मम्मी के पास काफ़ी दिनों तक जाने से डरती थी। फिर भी Sridevi ने अपनी बेटी को समझा दिया था, लेकिन जाह्नवी कपूर ने अपनी मम्मी की इस फिल्म को कभी ना देखने की कसम खा ली। नंबर थ्री, पुली। साल 2015 में रिलीज हुई Sridevi की फिल्म पुली तमिल भाषा की हिट फिल्म थी, जिसकी कहानी और इसमें निभाए गए किरदारों को दर्शकों ने खूब पसंद किया, पर इनका वही किरदार जाह्नवी कपूर का इस फिल्म को ना देखने का कारण बना था। दरअसल इस फिल्म में जाह्नवी कपूर ने यवन रानी का रोल प्ले किया था, जो लोगों को दर्द देकर अपना भला करती है। इनका ये रोल इनकी रियल लाइफ से बिल्कुल अलग था, जिसको लेकर उनका कहना था कि वो अपनी इतनी अच्छी मम्मी को इतने बुरे रोल में नहीं देख सकती, इसलिए अभी तक जाह्नवी कपूर ने ये फिल्म नहीं देखी और ना ही कभी देखेंगी। नंबर फोर, लम्हे। साल उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज हुई फिल्म लम्हे में Sridevi ने अपने देवर अनिल कपूर संग काम किया था, जिसमें दोनों की रोमांटिक जोड़ी को दर्शकों ने भी काफ़ी पसंद किया था। लेकिन फिर भी जाह्नवी कपूर अपनी मम्मी की इस फिल्म को कभी नहीं देखेंगी, क्योंकि वो अपने चाचा संग अपनी मम्मी को रोमांस करते हुए नहीं देखना चाहती, क्योंकि रियल लाइफ में तो उन्होंने एक दूसरे को हमेशा आदर करते हुए देखा है, तो फिर ये दोनों को रोमांस करते हुए कैसे देख ले। बस यही वजह है कि उन्होंने इस फिल्म को कभी ना देखने की कसम खा ली है। तो दोस्तों, क्या जाह्नवी कपूर को अपनी मम्मी की यादों में बची हुई ये फिल्म को ना देखना सही है या गलत? आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं।